Hello friends, welcome back in my channel Befashion में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आ गई हूँ फिर एक न्यू वीडियो लेके आप सबके साथ। आई होप गाइज आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हों। तो फ्रेंड्स मैं बता दूँ कि आज का जो वीडियो है ना ही वो कोई अनबॉक्सिंग है, ना ही कोई प्रोडक्ट रिव्यू है और ना ही कोई इंफॉर्मेशन है। तो फिलहाल आज मैं आपको अपने मेरे जो खुद के पसंदीदा you know personally मेरे जो फेवरेट Jewellery कलेक्शंस है वो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी दोस्तों। ही पसंद होते हैं और ऐसे भी जो है ये फेस्टिवल का you know season चल रहा है और ऐसे में हर किसी को jewellery बहुत पसंद है। आज तो ऐसा आजकल ट्रेंड चल गया है कि आपके जिस तरीके का आपका ड्रेसअप है उसी तरीके के आपके jewellery हैं। बट इन jewellery में भी कुछ ऐसे jewellery होते हैं जो कि you know evergreen होते हैं, चाहे आप किसी भी ड्रेस के साथ पहन ले, कोई भी आउटफिट हो, चाहे वेस्टर्न हो चाहे इंडियन हो, कोई भी आपका आउटफिट हो, उसके साथ अगर आप कोई jewellery पहनते हैं तो बहुत ही सुंदर लगता है और बहुत ही परफेक्ट लगता है। तो ऐसी ही jewellery की हम बात करते हैं, वो है Oxidized Jewellery। तो फ्रेंड्स आज जो है मैं आपके साथ Oxidized Jewellery कलेक्शंस शेयर करूँगी। तो ये जो Oxidized Jewellery कलेक्शंस है फ्रेंड्स, इसमें मैंने कुछ Meesho से परचेजेस किए हैं और कुछ मैंने लोकल एरिया से खरीदे हैं। मोस्ट ऑफ जो मेरे jewellery हैं वो मैंने Meesho से ही परचेजेस किए हैं क्योंकि काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में मुझे वहाँ से ही jewellery मिल जाते हैं। और जो Oxidized Jewellery है उनके तो प्राइस बहुत ही Meesho में कम होते हैं। तो एग्जैक्ट क्या प्राइस है क्या है ये सब चीज़ तो मुझे नहीं पता है। हाँ, अगर उस प्रोडक्ट का कोड होगा तो डेफिनेटली वो मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगी। तो, तो चलिए ज़्यादा ना टाइम वेस्ट करते हुए हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को और मैं आपको दिखाती हूँ मेरे जो ब्यूटीफुल से कलेक्शंस हैं। Let's get started guys.
Hello guys, तो फ्रेंड्स मेरा फर्स्ट वन जो है आप Jewellery कलेक्शन देख सकते हैं। ये ब्यूटीफुल सा जो है मल्टी कलर का चोकर है और इसका इयररिंग मैंने पहन रखा है जो कि मेरे ड्रेस के साथ मैच कर रहा है। बहुत ही खूबसूरत सा सिल्वर कलर का पूरा का पूरा आप देख सकते हैं। उसमें ये पिंक कलर का जो स्टोन है बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो मेरे इस ड्रेस के साथ ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और ये चोकर आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है गाइज। इसमें जो ऑरेंज एंड पिंक कलर के स्टोन्स हैं वो बहुत ही खूबसूरत से और एलिगेंट से लग रहे हैं, बहुत ही प्यारा है। और ये मैंने Meesho से परचेज़ किया हुआ है। तो सेकंड वन जो है फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं, इसे चांद बालियाँ कहते हैं।
बहुत ही प्यारे हैं, काफ़ी जो हैं ये ट्रेंडिंग में चले थे एक टाइम पे। तो इस पे ऊपर आप देखें इतने प्यारा सा जो है छोटा सा मोर बना हुआ है। और जो हमने फ़र्स्ट वन पहले देखा था उसी की तरह जस्ट उसमें भी स्टोन है ऑरेंज एंड पिंक कलर के। बहुत ही खूबसूरत से लगते हैं। आप you know sari पहन लो या आप कोई सूट पहन लो तो इन चांद वालियों को अगर आप पहनेंगे तो सही में आप पूरा का पूरा जो है चाँद जैसे चमकेंगे। <laughs> तो गाइस इसके साथ जो है ये सेट है जिसमें आपको इयररिंग्स और ये नेक पीस मिल जाता है। बहुत ही प्यारा है इसका नेक पीस, बहुत ही खूबसूरत सा है। बट ये है कि काफ़ी लॉन्ग है, आप इसे चाहें तो शॉर्ट्स भी करके पहन सकते हैं। अब ये है जो फ्रेंड्स हमारा ये चोकर है। तो मैंने चोकर का सेट एक मंगाया था जो कि बड़े प्यारे लगते हैं चोकर। आप साड़ी के साथ अगर बियर करते हैं तो बहुत खूबसूरत सा लगता है, बहुत अच्छा लगता है चोकर। आप इसमें देखेंगे कि पूरा का पूरा जो है ये स्टोन है, you know Kundan work किया हुआ है इस पे पूरा का पूरा, बहुत ही खूबसूरत है। और ये इसके जो हैं कान के इयररिंग्स हैं, इसमें पूरा जो है कुंदन वर्क है और बहुत ही प्यारा लगता है। You know मतलब ज़्यादा अगर आपको हैवी ज्वेलरी नहीं पहनना है तो हल्का फुल्का अच्छा। तो फ्रेंड्स ये वाला जो मैं आपको दिखा दूं, जो पूरा का पूरा मिरर का you know शीशा है, उसका पूरा आप देखेंगे इसमें काम है। और ये बहुत ही ट्रेंडिंग चला था। स्पेशली आप इसे किसी डार्क कलर के साथ पहने ना तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा। जैसे मेरा ये ब्लैक कलर का ड्रेस है उसके साथ तो बहुत ही प्यारा लगता है। आप कोई भी रेड कलर का ड्रेस पहने उसके साथ इसे पहने, कोई भी डार्क कलर पहने तो ये जो आप देखेंगे मिरर वर्क किया हुआ जो खूबसूरत सा ये है सेट, ये बहुत ही प्यारा लगेगा गाइस। गाइस ये सारे के सारे जो भी अभी तक मैंने ज्वेलरीज आपको दिखाए सारे मैंने Meesho से परचेस किए हैं। और ये वाला जो आप देखेंगे ब्यूटीफुल सा इयररिंग्स है, ये मैंने अपने Local Market में लिया था। मुझे रुपीज़ थर्टी में आई थिंक ये मिल गया था और बहुत ही प्यारा लगता है, काफ़ी लाइट वेट है, बहुत खूबसूरत सा लगता है। आप अगर चाहें तो इसे मांग टीका भी बना सकते हैं, जैसे बंजारा लुक आपको क्रिएट करना है या फिर नवरात्रि के टाइम पे गरबा खेलने जाते हैं तब ये सब आप इसको एज अ मांग टीका भी स्टाइल में करके पहन सकते हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं ये वाला इयररिंग्स जो है ये भी मैंने Meesho से मंगाया है और ये काफ़ी खूबसूरत से लगते हैं। ये जो बालियां हैं बहुत प्यारा लगता है। तो आप देख सकते हैं गाइज़ कितना खूबसूरत ये लग रहा है। तो सिंपल आप जो है इसे सूट वूट के साथ वियर कर सकते हैं। तो गाइज़ आप ये स्टड देख सकते हैं, ये जो स्टड मैंने अपने Local Market से परचेज़ किया था, ये I think मुझे रुपीज़ फिफ्टी में ये मिल गया था।
तो गाइज़ ये स्टड जो है नॉर्मली आप मतलब रोज़ाना भी पहन सकते हैं। तो ये वाले आप फ्रेंड्स देखेंगे, ये चाँद वालियाँ हैं मल्टी कलर के, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, किसी भी ड्रेस के साथ आप पहन सकते हैं। स्पेशली अगर आप कोई लाइट कलर का ड्रेस पहन रहे हैं तो उस समय समय आप इन चाँद वालियों के पहनिए तो बहुत ही प्यारा लगेगा गाइस। और अगर कोई वाइट कलर का आप ड्रेसअप कर रहे हो तब इन चाँद वालियों को पहने तो बहुत सुंदर लगता है। आप इसका मांग टीका भी you know hack के तौर पे यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही ये प्यारा लगेगा। मेरे फेवरेट हैं चाँद बालियाँ। और ये है मैंने आई थिंक अमेज़न से लिया था, ये चाँद बालियाँ था। और ये आप देख सकते हैं क्यूट सा ये, और एक और इसी का तरह का था, जैसे इसमें वाइट है ना, आप देखेंगे मोती वैसे ही ब्लैक कलर के थे, तीन का सेट मुझे मिला था। और ये वाला फ्रेंड्स मुझे किसी ने you know as a gift के तौर पे दिया था और मुझे इयररिंग्स बहुत पसंद है और उसमें भी ये जो सिल्वर इयररिंग्स होते हैं ये मुझे बहुत खूबसूरत लगते हैं। तो ये मैं नहीं बता सकती हूँ कि इसका क्या प्राइस है, क्योंकि ये मुझे किसी ने एज अ गिफ्ट के तौर पे दिया था, मुझे बहुत खूबसूरत लगे थे। ये वाला भी फ्रेंड्स जो मैं बताऊँ तो ये मैंने तुराप मार्केट है वहाँ से लिया था। और ये मुझे रुपीज़ फिफ्टी, हाँ फिफ्टी में ये मिल गया था, बहुत ही प्यारा है। और थोड़ा सा अगर आप जब पहनते हैं ना तो आपके कान में हैवी सा लगता है। इस पर मिरर मिरर वर्क किया हुआ है और अच्छा मटेरियल है काफ़ी, you know थोड़ा सा हैवी है ये, पर बहुत ही खूबसूरत सा ये एलिगेंट सा लगता है लुक में। और ये भी मुझे किसी ने गिफ्ट दिया था, बहुत ही प्यारा है। अगर आप इसे वेस्टर्न ड्रेस के साथ पहने तो अच्छा लगेगा। जैसे आप अगर टी शर्ट पहन रहे हैं या शर्ट पहनते हैं तो उस समय ये सब चीज़ें ना बहुत ही खूबसूरत से लगते हैं। ये जो है फ्रेंड्स आप देखेंगे छोटा सा क्यूट सा स्कर्ट जो है ये मैंने मंगवाया था Meesho से। इसमें बहुत ढेर सारे कलर अवेलेबल हैं, दूसरे भी तरीके के कलर्स हैं, आपको दूसरे दूसरे टाइप्स के मिल जाएंगे। मुझे ये येलो कलर का, मतलब येलो या गोल्डन कह सकते हैं कलर का है। और ये वाली मैं बात करूँ तो ये मेरे फेवरेट हैं। You know मैं गई थी मॉल, तो मॉल से मैंने ये वहाँ से परचेज़ किया था। ये रुपीज़ हंड्रेड में मुझे मिला था। है तो छोटा सा, बट इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है गाइस और बहुत ही प्यारा है। ये रेड कलर का है। अब बात करते हैं ये सिल्वर कलर का and silver and blue colour का जो एक खूबसूरत सा ब्रेसलेट है, ये मुझे मेरे भाई ने गिफ्ट किया था ओके रक्षाबंधन में, क्योंकि उसे पता है मुझे jewellery का बहुत ही शौक़ है, बहुत पसंद है। तो ये बहुत ही प्यारा सा आप देख सकते हैं बीच हंस सा बना हुआ है और इतना खूबसूरत लग रहा है। सिल्वर एंड जो ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन है ज़बरदस्त है गाइस। फिर आप फ्रेंड्स ये देख सकते हैं, ये मैंने, ये भी मैंने Meesho से ही लिया था। प्यारा सा हर्ट है ब्लू कलर का और इतना खूबसूरत सा ये बोतल के अंदर जो क्यूट सा हर्ट है ना, बड़ा प्यारा लगता है। तो आप इसे you know ये चेन आप देख सकते हैं खूबसूरत लग रहा है। अगर आप इसे शर्ट के कोई पहन रहे हैं या टी शर्ट तो अच्छा लगता है, उसके साथ आप पहने तो बहुत प्यारा लगे।
अब गाइज़ हम देखने वाले हैं जो मेरे सबसे फेवरेट हैं। तो वो इयरिंग्स हम देखेंगे जो ऑक्सीडाइज इयरिंग्स मेरे सबसे फेवरेट हैं। तो ये ये वाले हैं फ्रेंड्स, आप देखेंगे बहुत ही खूबसूरत ही मैंने शॉप्सी से लिया था। और सही बताऊँ तो गाइस ये बहुत प्यारे लगते हैं, हैवी से हैं, लगते हैं देखने में, बट ये बहुत ही लाइट वेट हैं और इतने खूबसूरत लगते हैं ना कि ये बस आप इसे पहन लीजिए तो आपको कोई भी jewellery पहनने की ज़रूरत ही नहीं, ऐसा लगेगा आपका पूरा लुक जो है कंप्लीट है। तो इस तरीके के हैवी जो ये रिंग्स होते हैं बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और ये जो लास्ट वन है you know friends, ये मेरा सबसे फेवरेट है। तो इसमें मैं एक और सोच रही हूँ लेने का जिसका डिफरेंट दूसरा कलर हो। तो इसे पहनने के बाद आपको पूरा फेस ना भरा भरा सा लगता है। इसमें आपको डिफरेंट दूसरे कलर के भी मिल जाएंगे, जैसे पिंक आपको मिल जाएगा, इसमें ऑरेंज मिल जाएगा, ब्लू मिल जाएगा, येलो मिल जाएगा। इसमें बहुत ढेर सारे से ऊपर जो आप देख रहे हैं ना लोटस, उसके डिफरेंट डिफरेंट कलर्स हैं, है तो सेम इसी स्टाइल में, बस कलर डिफरेंस हैं।
तो I hope friends मैंने अपने जो भी क्यूट क्यूट से you know beautiful से Oxidized Jewellery के कलेक्शन दिखाए हैं वो आपको बहुत ही पसंद आए होंगे। तो अगर उनके मुझे कोड मिलेंगे तो डेफिनेटली Meesho से जो मैंने परचेज़ किए हैं उनके मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके साथ शेयर कर दूंगी। तो अगर आपको भी पसंद वो आए हैं तो आप भी वहाँ से you know Meesho से जाके परचेज कर सकते हैं। तो, तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए and also hit on the bell icon for the new update. तो अगर आपको मेरे नए नए वीडियो देखने हैं तो जल्दी से जो है आप बेल आइकॉन पे हिट कर दीजिए। तो thank you so much guys.